हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका नॉलेज एंटरटेनर्स में। मैं हूं आपका दोस्त कपिल। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं यहां पर आपको बताने वाला हूं एक ऐसे Scholarship प्रोग्राम के बारे में जिसमें कि अगर कोई गर्ल स्टूडेंट यहां पर अप्लाई करते हैं, ठीक है, विदाउट एनी टेस्ट और विदाउट एनी फीस, वो 60,000 एक साल की Scholarship को ले सकते हैं, ठीक है। तो कैसे करना है Scholarship को अप्लाई, उसके क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हैं, वीडियो में पूरी डिटेल में बताया हुआ है। तो आइए स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि कैसे कर सकते हैं अप्लाई। तो दोस्तों अभी यहाँ पर मेरी कंप्यूटर स्क्रीन पर हम पहुँच चुके हैं, तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो देख रहे होंगे कि आप जो मैंने वेबसाइट को अभी ओपन किया हुआ है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। वहाँ से जाकर आप खुद भी सारा रीड कर सकते हैं। तो अभी मैं आपको डिस्क्राइब करने वाला हूँ, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर दोस्तों इस यहाँ पर Scholarship प्रोग्राम का यहाँ पर नेम है U-Go Scholarship, ठीक है। तो इसमें असिस्टेंस दी जाएगी यंग वुमेन को जो कि प्रोफेशनल ग्रेजुएशन कोर्सेज कर रहे हैं, ठीक है। और उसमें कौन कौन से आते हैं देखिए, जैसे कि कोर्सेज हो गए टीचिंग का, नर्सिंग का, फार्मेसी का, मेडिसिन का या इंजीनियरिंग का एक्सेट्रा, ठीक है। अगर आप ये वाली प्रोफेशनल ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो आप sixty thousand per year up to four years, मतलब चार सालों तक अगर आपकी चार साल की ग्रेजुएशन है तो एवरी ईयर आपको सिक्सटी थाउजेंड सिक्सटी थाउजेंड की Scholarship मिलती रहेगी, ठीक है। और दोस्तों ये जो U-Go है ये है नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन जो कि कैलिफोर्निया बेस्ड है, ठीक है, यूएसए में है, और इन्होंने गिव इंडिया के साथ मिलकर ये Scholarship को ऑफर किया है, ठीक है। तो गिव इंडिया एक यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर ये एक फाउंडेशन है जो कि जैसे कि डोनेशन प्लेटफॉर्म है, ठीक है। तो इसके बारे में ज़्यादा बात नहीं करते हैं, अब Scholarship के बारे में भी बात करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दोस्तों अब बात करते हैं एलिजिबिलिटी की। तो यहाँ पर देखिए एलिजिबिलिटी क्या है। सबसे पहले कि यंग वुमेन जो कि प्रोफेशनल ग्रेजुएशन कोर्सेज कर रहे हैं, जो मैंने आपको पहले बता दिया, teaching, nursing, pharmacy, medicine, engineering etcetera, वो एलिजिबल है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर आपके 70% मार्क्स होने चाहिए क्लास 10 में और 12th में, जो भी गर्ल स्टूडेंट यहाँ पर अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। और उसके बाद आपकी जो एनुअल फैमिली इनकम है, ठीक है, वो होनी चाहिए फाइव लाख से बिलो, ठीक है, फाइव लाख या उससे बिलो होनी चाहिए अगर आप इस Scholarship के लिए अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। और फिफ्थ चीज, आप पैन इंडिया में कहीं से भी, ठीक है, किसी भी स्टेट से आप अप्लाई कर सकते हैं विद इन इंडिया में रहते हुए, ठीक है, इस सारी Scholarship के लिए। तो अब बात करते हैं यहाँ पर बेनिफिट्स की। तो दोस्तों देखिए, अगर आप यहाँ पर कर रहे हैं टीचिंग कोर्सेज के लिए तो यहाँ पर forty thousand per year for two years. तो अगर आप टीचिंग कोर्सेज के लिए Scholarship को अप्लाई किया, ठीक है, तो आपको यहाँ पर अगर मिलेगा तो मिलेगा यहाँ पर फोर्टी थाउजेंड दो सालों के लिए, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर नर्सिंग एंड फार्मा कोर्सेज, तो इसमें फोर्टी थाउजेंड चार साल के लिए, मतलब कि एवरी फर्स्ट ईयर भी forty thousand, second, third and fourth, forty forty thousand आपको मिलेगा, ठीक है। और उसके बाद इंजीनियरिंग एंड मेडिसिन कोर्सेज, इसमें सिक्सटी थाउजेंड मिलेगा फोर ईयर्स के लिए, ठीक है। तो अभी यहाँ पर एक नोट भी है साथ में, देखिए ये जो सारा फंड है ये सिर्फ आपके एकेडमिक एक्सपेंसेस और यहाँ पर जिसमें ट्यूशन फीस आती है, hostel fees, food, travel, internet, device, book, stationery, online learning etcetera, इन सभी में ही यहाँ पर मतलब आपकी स्टडी से रिलेटेड ही यूज होना चाहिए, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर अब बात करते हैं आपके पास कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए अब जब आप इसे करेंगे अप्लाई, ठीक है। तो आपके पास क्लास ट्वेल्व की मार्कशीट होनी चाहिए, ठीक है, पासिंग सर्टिफिकेट जो होता है, ठीक है, वो होना चाहिए। और उसके बाद गवर्नमेंट इशूड आइडेंटिटी प्रूफ, जैसे कि Aadhaar card, voter card, driving licence, PAN card, ये सारी इनमें से कोई भी आपके पास होना चाहिए, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों करंट ईयर एडमिशन प्रूफ, तो अभी जो मैंने आपको कहा कि आप अगर फर्स्ट ईयर में हो तो आपके पास एडमिशन प्रूफ होगा कोई स्लिप होगी जिससे आपने पे किया होगा वो आपके पास होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद फैमिली इनकम प्रूफ, ठीक है, अगर इनकम सर्टिफिकेट बनवा सकते हो आप सुविधा केंद्र से, ठीक है। अगर नहीं है तो आईटीआर अगर आपके पेरेंट्स फिल करते हैं तो वो आप दे सकते हैं, या फिर आप कोई अपनी सैलरी स्लिप्स अपने यहाँ पर जो भी आपके फादर या मदर हैं उनकी सैलरी स्लिप दे सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद payment receipts to be submitted for fund spend by, तो आपको सारी रिसिप्ट्स है वो यहाँ पर सबमिट करनी पड़ेगी जब जो आपने यहाँ पर खर्च किया होगा फर्स्ट ईयर में, या जो आप नेक्स्ट वीक करेंगे जब आप दोबारा दोबारा से अप्लाई करेंगे, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर bank account details of applicant, तो आप अगर आप 18 से ऊपर तो हो गए ही, ठीक है, तो आपके यहाँ पर बैंक डिटेल अकाउंट की ये वाली चाहिए होगी। और उसके बाद फोटोग्राफ चाहिए आपकी एक पासपोर्ट साइज। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको अपने पास रखते हैं जब भी आप इसके लिए अप्लाई करने लगोगे तो। तो ठीक है दोस्तों, ये मैंने आपको बता दिया यहाँ पर एलिजिबिलिटी, बेनिफिट्स एंड डॉक्यूमेंट्स। तो अब यहाँ से अप्लाई करने के लिए जो मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है उसको ओपन कर लेना। यहाँ पर आपको बिल्कुल ऐसा इंटरफेस मिलेगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है क्लिक here to apply, ठीक है। तो जैसे आप इस पर अप्लाई करने के पर क्लिक करेंगे तो ये आपको ऑफिशियल इंटरफेस पर ले जाएगा। तो मैंने आपको यहाँ पर ये सारी चीज़ें यहाँ पर समझा दी हैं, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है हाउ कैन यू अप्लाई, ठीक है। तो यहाँ से अप्लाई करना है। और इससे पहले मैं आपको कुछ जो आपके माइंड में भी क्वेश्चंस आ रहे होंगे उनके मैं आपको आंसर दे देता हूँ फटाफट से। तो यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने आ रहा होगा कि सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाला है इस Scholarship प्रोग्राम में। तो यहाँ पर देखिए initial shortlisting of application based on their academic merit and financial background. तो आपकी जितनी मतलब कि कम इनकम वाले हो या फिर आपका मेरिट लिस्ट, आपके मार्क्स कितने ज़्यादा हैं उसके बेस पर सबसे पहले तो शॉर्ट लिस्टिंग होगी, ठीक है। उसके बाद आपकी टेलीफोनिक इंटरव्यू हो सकती है, जैसे कि आपके जो, जो सारे कैंडिडेट्स हैं वो शॉर्ट लिस्ट किए जाएंगे, ठीक है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी फाइनल सिलेक्शन के लिए, ठीक है। टेलीफोनिक में वो आपसे पूछ सकते हैं कि आप क्यों स्टडी कर रहे हो, आपका क्या विजन है आगे जाकर, तो इसके लिए प्रिपेयर रहिएगा, ठीक है। तो उसके बाद are students who pass their class 12 in 2021 eligible for this scholarship. तो देखिए यहाँ पर जो स्टूडेंट्स क्लियर कर चुके हैं क्लास ट्वेल्थ को 21 22 सेशन में, ठीक है, और उनके 70% मार्क्स होने चाहिए बोथ क्लास 10th और 12th में, दोनों में होने चाहिए 70%, तो फिर वो अप्लाई कर सकते हैं। नो मैटर कि अगर आपने लास्ट ईयर अपनी ट्वेल्थ कंप्लीट की है, आपके पास 70% होना चाहिए 10th और 12th दोनों में, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर will the scholarship be provided for subsequent year of studies, तो हाँ बिल्कुल, ये आप जितने भी टाइम पर यहाँ पर जैसे उन्होंने बताया हुआ है कि 4 इयर्स या फिर 2 इयर्स जितनी भी होगी वो एवरी ईयर आपको देते रहेंगे, लेकिन कुछ कंडीशंस यहाँ पर रहने वाली हैं। देखिए जो स्कॉलर है, मतलब जो आपने Scholarship ली है, आपको अपनी एकेडमिक डिटेल और डॉक्यूमेंट एक ऑनलाइन स्कॉलर ट्रैकिंग सिस्टम वो आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। एवरी ईयर आपको उसमें सबमिट करना पड़ेगा, ठीक है। और आपका प्रूफ ऑफ कॉन्टिन्यूटी जो मतलब आप एक ही एजुकेशन जो है वो आपकी चल रही है, ठीक है, वो, और proof of tuition fee paid receipt, अगर आप ट्यूशन फी दे रहे हो तो उसकी रिसिप्ट चाहिए, ठीक है। उसके बाद गुड एकेडमिक परफॉर्मेंस चाहिए आपकी, कोई भी डिसिप्लिनरी इशू नहीं चाहिए, मतलब आपने कॉलेज में कोई खराबी की ऐसा कोई भी इशू नहीं चाहिए, ठीक है। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन जो आपके माइंड में आ रहा होगा, if selected for this program how will I receive the scholarship fund, तो आपको फंड कैसे मिलेगा? तो दोस्तों फंड डायरेक्टली आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा जो आपने यहाँ पर अपना अकाउंट दिया होगा at the time of applying, ठीक है। तो उसमें आपका सारा फंड ये आ जाएगा। तो होप सो कि आपके सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको मिल गए होंगे। तो अप्लाई करने के लिए यहाँ पर आपको जैसे मिल रहा है हाउ कैन यू अप्लाई, यहाँ से अप्लाई कीजिए। बिल्कुल आपको अपनी रजिस्टर आईडी अपने किसी गूगल अकाउंट से रजिस्टर कर लीजिए। तो उसे करने के बाद एप्लीकेशन फॉर्म पेज ओपन हो जाएगा। जो मैंने आपको डॉक्यूमेंट्स का है उनके पीडीएफ बनाकर कंप्यूटर में रख लीजिए, ठीक है। और जैसे जैसे वो कहें सब कुछ ठीक ठीक भरते जाइए और डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करने के बाद उसे अप्लाई करने के बाद टर्म्स एंड कंडीशन आएंगी, उसे प्रीव्यू करने के बाद तो दोस्तों आप इसके लिए अप्लाई कर देना। तो नेक्स्ट प्रोसीजर ज़्यादा हार्ड नहीं है। तो ऐसे आप यहाँ से अप्लाई नाउ पर क्लिक करेंगे, गूगल पर जाकर मोबाइल नंबर से या ईमेल आईडी से आप इसे कर सकते हैं अप्लाई। तो दोस्तों ये वो सारा प्रोसेस था, सारी इन्फॉर्मेशन थी। तो अगर यहाँ पर आप एक गर्ल स्टूडेंट हो तो आप इसके लिए अभी जल्दी जल्दी से अप्लाई कर दो, क्योंकि इसकी लास्ट डेट यहाँ पर है थर्टी नवंबर 2022। तो अभी यहाँ पर थोड़े दिन ही बचे हैं, शायद तेरह या चौदह दिन ही यहाँ पर बचे हुए हैं, ठीक है। तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आप इसको और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए कि अगर कोई और भी गर्ल स्टूडेंट है जो सच में स्टडी आगे करना चाहते हैं लेकिन वो फाइनेंशियली इतना स्ट्रांग होने की वजह से नहीं कर पा रहे, तो आप उनकी भी हेल्प कर सकते हैं इस वीडियो को शेयर करके। दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए वैल्यूएबल रही होगी, और अगर रही है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, बेल आइकन को हिट कर लो, तभी आने वाले टाइम में भी आपको वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल पाएंगे। तो दोस्तों जल्दी मिलेंगे ऐसी और भी कई नई वीडियोस के साथ, तब तक के लिए आप सभी को अलविदा।